सरकार के खिलाफ हल्ला बोल करते रहे। विरोध प्रदर्शन कर रहे विधायकों ने पीपीई किट पहन रखी थी और 2 गज की दूरी का पालन करते हुए सड़कों पर उतरकर हंगामा करने लगे। विधायकों ने चौधरी चरण सिंह की प्रतिमा के सामने काफी देर तक प्रदर्शन किया।
मौजूद है। उदयवीर जी, किन किन मुद्दों को लेकर के आप प्रदर्शन कर रहे हैं, क्या मुद्दे हैं आपके?
प्रदेश में मुद्दे ही मुद्दे हैं और सरकार, प्रदेश में मुद्दे ही मुद्दे हैं और सरकार सुनने की स्थिति में नहीं है। हमारी तो सुनेगी क्या, अपने विधायकों की सुनने की स्थिति में नहीं है। और आप लोगों के माध्यम से कल से खबरें आ रही हैं कि सारे विधायकों को मैनेज करने में लगी है, तो सरकार डरी हुई है, सत्र चलाना नहीं चाहती। प्रदेश में अपराध एक उद्योग बन गया है। लूट और अपहरण और डकैती ये बंद हो गई थी आज के समय में, क्योंकि पुलिस का रिस्पॉन्स टाइम, टेक्नोलॉजी सब बढ़ गई है। लेकिन अब योगी जी के नेतृत्व में दोबारा शुरू हुआ है ये धंधा, और जहां अपहरण हो रहे हैं, बच्चों की हत्याएं हो रही हैं, मुख्यमंत्री के अपने जिले में भी हो रही है, किसी पुलिस के बड़े अधिकारी पे कार्रवाई करने की पोजीशन में मुख्यमंत्री नहीं है। इतना ज़्यादा जेब में बैठ गए हैं कुछ बड़े अधिकारियों के। किसानों का यूरिया से लेके बाढ़, सारी तरह की समस्याएं हैं, पेमेंट नहीं हो पा रहा, उनके बारे में कोई सोच नहीं, समझ नहीं। प्रवासी।
प्रदर्शन कर रहे सपा कार्यकर्ताओं ने हाथों में तख्तियां लेकर सरकार से कई तीखे सवाल भी पूछे। भुगतान होने के बाद भी अस्पतालों में वेंटिलेटर क्यों नहीं मिल रहे? किसानों को अपने खेतों में डालने के लिए यूरिया क्यों नहीं मिल रही? कई ऐसे सवाल थे जो सपा कार्यकर्ताओं ने हाथों में तख्तियां लेकर सरकार से पूछे।
हमारी मांग यह है कि जब महामारी का प्रकोप चल रहा था तो हमने 1 करोड़ रुपया लिख करके दिया था कि मेरे विधानसभा में वेंटिलेटर लगाया जाए, लेकिन वेंटिलेटर नहीं लगा, उसी के लिए हम ये प्रोटेस्ट कर रहे हैं।
सपा कार्यकर्ताओं ने हाथों में तख्ती लेकर मोदी और योगी सरकार से कई सवाल किए। युवाओं को रोजगार कब मिलेगा, अस्पतालों में दवाएं कब मिलेंगी और UP में अपराधियों पर अंकुश कब लगेगा?
पहले ही आप देख सकते हैं कि पहले ही दिन जो है Samajwadi Party जो है वो पूरी तरह सरकार पे हमलावर दिखाई दे रही है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि Samajwadi Party के जो तमाम बड़े लीडर हैं वो यहाँ पे जो है प्रतिमा के नीचे मौजूद हैं और यहाँ पे धरना दे रहे हैं सरकार के खिलाफ। चाहे उत्तर प्रदेश में कानून व्यवस्था की बात हो या महंगाई की बात हो, इसके अलावा तमाम अन्य जो मुद्दे हैं, किसानों से जुड़े मुद्दे हैं, इसके अलावा लगातार जिस तरह सरकार के ऊपर जो है हमारी पार्टी का आरोप है कि कई अहम मामले रहे हैं जिसपे पूरी तरह सरकार जो है वो फेल साबित हुई है, चाहे वो कानून व्यवस्था मुद्दा रहा हो, चाहे किसान के हितों की बात करनी हो, इसके अलावा महंगाई की बात करनी हो या रोजगार देने की बात हो, हर मुद्दे पे जो है योगी सरकार जो है वो फेल साबित हुई है। तो ऐसे में आप देख सकते हैं कि Samajwadi Party के जो तमाम कार्यकर्ता हैं, जो बड़े लीडर हैं, प्रदेश अध्यक्ष भी यहाँ पे मौजूद हैं, तमाम एमएलसी जो हैं वो मौजूद हैं, जो विधायक हैं वो भी यहाँ पे मौजूद हैं। जिस तरह से प्रदेश में लगातार जो है एक के बाद एक बड़ी घटनाएं हो रही हैं, तो उसको लेकर के जो है Samajwadi Party यहाँ पे हमलावर दिखाई दे रही है। कैमरा पर्सन सुंदरम साथ अनुपमा, Bharat Samachar, लखनऊ।
इधर आम आदमी पार्टी के राज्यसभा सांसद संजय सिंह अचानक UP विधानसभा पहुंच गए। पुलिस वाले संजय सिंह को पहचानने में धोखा खा गए और संजय सिंह विधानसभा में बैठे रहे। विधानसभा पहुंचकर ये भी कह आए कि पुलिस उन्हें गिरफ्तार करना चाहे तो गिरफ्तार कर ले।
ये देखिए, इस गाड़ी में आम आदमी पार्टी के राज्यसभा सांसद संजय सिंह बैठे हैं, जो गेट नंबर 7 से विधानसभा पहुंच गए। पुलिस वाले संजय सिंह को पहचान भी नहीं पाए और वो विधानसभा के अंदर पहुंच गए। राज्यपाल दीर्घा में सांसद संजय सिंह ने काफी देर बैठकर सदन की कार्यवाही भी देखी। कई विधायक भी संजय सिंह के साथ बैठे रहे और जब संजय सिंह से पूछा गया तो उन्होंने कहा कि UP पुलिस ने उनके खिलाफ 9-9 FIR दर्ज कर रखी हैं। हर जिले में आए दिन उनके खिलाफ केस दर्ज हो रहे हैं, इसलिए वो UP के सबसे बड़े लोकतंत्र के मंदिर में खुद चलकर आ गए। अगर सरकार उन्हें गिरफ्तार करना चाहे तो गिरफ्तार कर सकती है।
मेरे संवैधानिक, मेरे लोकतांत्रिक अधिकारों का हनन किया जा रहा है इस सरकार के द्वारा। और क्यों किया जा रहा है? क्योंकि मैंने ये कहा कि भाई लोकतंत्र में सबकी सरकार होनी चाहिए, 24 करोड़ उत्तर प्रदेश के लोगों की सरकार होनी चाहिए, किसी जाति विशेष की सरकार नहीं होनी चाहिए। एक सच बोलने के लिए अगर देश के सर्वोच्च सदन के विरुद्ध, सदन के सदस्य के विरुद्ध 9-9 मुकदमे हो सकते हैं, उसका कार्यालय बंद हो सकता है, तो अब इसको क्या कहेंगे? ये विद्वेष की भावना नहीं तो है क्या ये? तो इसलिए मैं यहाँ पे आया कि भाई आप इस तरीके से मुकदमे उकदमे से मत डराइए, मैं यहाँ पे मौजूद हूँ और आप मुझे गिरफ्तार करा के जेल भेजिए।
संजय सिंह ने विधानसभा पहुंचकर अपना विरोध प्रदर्शन तो जता दिया और कहा कि अपने खिलाफ केस दर्ज होने से वो डरने वाले नहीं हैं। संजय सिंह ने कहा कि उन्होंने UP के सभी वर्गों की आवाज उठाई है। अगर किसी को लगता है कि ये गुनाह है तो वो सजा भुगतने के लिए भी तैयार हैं। संजय सिंह ने कहा कि 9 दिन में उनके खिलाफ 9 मुकदमे दर्ज कर दिए गए। वो देश के सबसे सर्वोच्च सदन के सदस्य हैं, लेकिन UP पुलिस उनके साथ हिस्ट्री सीटर जैसा बर्ताव कर रही है, जिसको लेकर संजय सिंह ने उपराष्ट्रपति वेंकैया नायडू को पत्र भी लिखा है। आखिर संजय सिंह अचानक UP में इतना सक्रिय क्यों हो गए हैं? क्या आम आदमी पार्टी का UP में 2022 के लिए कोई नया प्लान तैयार हो रहा है? क्या आम आदमी पार्टी भी अब दिल्ली से बाहर निकलकर दूसरे प्रदेशों में भी विस्तार करना चाहती है? क्योंकि Kejriwal ने उत्तराखंड में चुनाव लड़ने का ऐलान तो कर ही दिया है।
हमने फिर उत्तराखंड में सर्वे कराया और सर्वे में लोगों से पूछा कि क्या आप चाहते हैं कि आम आदमी पार्टी उत्तराखंड में चुनाव लड़े।
तो उत्तराखंड में 62% लोगों ने सर्वे में कहा कि आम आदमी पार्टी को चुनाव लड़ना चाहिए। तो तब आम आदमी पार्टी ने फिर हमने सबने मीटिंग की और तय किया कि आम आदमी पार्टी चुनाव लड़ेगी।
संजय सिंह बीते कई दिनों से UP की सियासत में काफी सक्रिय हैं। Kejriwal के उत्तराखंड में चुनाव लड़ने के ऐलान से ऐसा लग रहा है कि इस बार उत्तर प्रदेश में भी आम आदमी पार्टी 2022 में मैदान मारने की तैयारी में जुट गई है। ब्यूरो रिपोर्ट, Bharat Samachar.
इधर कोरोना संकट काल में उत्तर प्रदेश विधानसभा का मानसून सत्र शुरू हो गया। इस बार वो भी देखने को मिला जो कभी नहीं हुआ। सदन में आने से पहले सदस्यों की जांच हुई, जो सही मिले सदन में उन्हें ही आने की परमिशन दी गई। कोरोना प्रोटोकॉल का पालन करने वाले को ही सदन में आने का मौका दिया गया। उत्तर प्रदेश विधानसभा का 3 दिवसीय मानसून सत्र बृहस्पतिवार से शुरू हो गया। कोरोना के चलते इस बार विधानसभा का मानसून सत्र में काफी बदलाव किए गए। कोरोना वायरस के चलते पहली बार विधान परिषद काफी बदली बदली नजर आई। कोविड-19 के संक्रमण से बचाव के लिए प्रोटोकॉल बनाया गया, जिससे सत्र के दौरान कोरोना वायरस के संक्रमण से बचा जा सके।
सभी विधायकों का कोरोना टेस्ट पहले ही हो चुका है, सभी कर्मचारियों का कोविड टेस्ट पहले ही हो चुका है और इसमें वो लोग जो कोविड निगेटिव हैं, सिर्फ और सिर्फ वही लोग इस विधानसभा की कार्रवाई में हिस्सा ले सकते हैं।
सत्र की शुरुआत से ही सदन में शोक संवेदना व्यक्त की गई। सदन के दिवंगत सदस्यों को शोक संवेदना व्यक्त करके श्रद्धांजलि दी गई। कोरोना के कारण 2 मंत्रियों कमल रानी वरुण और चेतन चौहान का निधन हो चुका है। इसके अलावा सदन के 4 और सदस्यों का निधन हुआ है, जिन्हें सदन में श्रद्धांजलि दी गई। दिवंगत सदस्यों के लिए शोक संवेदना व्यक्त करने के बाद सदन की कार्रवाई शुरू हुई। हालांकि सदन की कार्रवाई में कई विधायक काफी गैर जिम्मेदाराना अंदाज में नजर आए। कोरोना के चलते बीमार और बुजुर्ग सदस्यों की वर्चुअल उपस्थिति की व्यवस्था की गई, लेकिन ऑनलाइन कार्रवाई में विधायक जन्मेजय सिंह बिस्तर पर ही लेटे रहे। विधायक सुशील गुप्ता भी बिस्तर पर लेटे थे। सदन में उपस्थिति के लिए इन विधायकों को ऑनलाइन जोड़ा गया, लेकिन ये विधायक सदन की कार्रवाई में ही सक्रिय होने के बजाय लेटे नजर आए। लखनऊ से Bharat Samachar के लिए अभिषेक पांडे की रिपोर्ट। और यहाँ पर रुकेंगे एक छोटे से ब्रेक के लिए।
खास जड़ी बूटियों से बना पेट सफा आयुर्वेदिक चूर्ण आज ही ले आए। पेट सफा पहली रात से ही असर दिखाता है और इसकी आदत भी नहीं पड़ती। पेट सफा, हर रोग दफा।